कैश ग्यारह लाख कैश था वो और पूरे परिवार की रिश्तेदारों की अंगूठियाँ थी, लड़के की अंगूठी चैन वगैरह थी, तो सब वापस कर दिया हमने।
अगर एक बिटिया किसी के घर में पैदा हो जाती है तो बाप को चिंता उसी दिन से सताने लगे कि मेरे घर में एक बिटिया पैदा होगी।
हम ये नहीं चाहते भाई रिश्तेदार हमारा उजड़े या प्रेशर में आके कहीं से कर्जा उठावे, तो उन सब चीज़ों को हमने मना किया।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Hindustan 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। इस समय जनपद shamli की thanabhawanvidhasabha के गांव निरालसी उर्फ कादरगढ़ में मैं मौजूद हूं और तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहां पर rajputsamaj के लोग बैठे हुए हैं। यहां पर आने का मेरा जो उद्देश्य है वो ये है कि ये जो परिवार है, इस परिवार में अभी एक शादी हुई है और ये शादी इस समय चर्चाओं में है। अब ये जो चर्चा है, इस शादी की चर्चा है, वो हमारे कानों तक भी पहुंची और हम भी यहाँ पर पहुंच गए है जानने के लिए कि आखिर इस शादी में खास क्या है। बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस परिवार के जो मुखिया हैं वो इस समय मौजूद हैं। क्या नाम है सर आपका?
प्रमोद राणा, ग्राम प्रधान।
अच्छा प्रमोद जी, जो आपके परिवार में शादी हुई है वो किसकी शादी हुई है?
ये मेरे बेटे की शादी हुई है, गर्वेश राणा।
अच्छा, ये शादी बड़ी चर्चाओं में है, तो इस शादी में ऐसा क्या खास रहा? क्या बहुत बड़ा दान दहेज आपको मिला है?
मैंने तो पहले ही मना किया था लड़की वालों को, भाई हमें कुछ नहीं चाहिए, हमने आपकी लड़की पसंद की है तो हमें लड़की चाहिए। और दहेज को मैंने पहले ही मना किया था, लेकिन उन लोगों ने उसके बावजूद भी जो भी उन्होंने देना चाहा वो हमने लिया नहीं उनसे।
अच्छा, तो इस शादी की चर्चा इसलिए हो रही है कि आपने दान दहेज नहीं लिया।
जी।
मतलब ये आपने पहले से ही मन बना रखा था या बस वहीं अचानक ही आपके दिमाग में बात आ गई कि भाई दान दहेज नहीं लेना?
पहले से ही मन था। समाज में भी मैं कहता था सभी लोगों को, भाई दान दहेज पे इस पर रोक लगाओ। देखो ऐसा है, अगर मान लिया हम किसी की लड़की आ रही है हमारे या तुम्हारे, तो हम मांग कर रहे हैं, अगले का बहुत है या नहीं है, तो अपना घर बेच के, प्लॉट बेच के, ज़मीन बेच के, तो या किसी से कर्जा ले, तो फिर रिश्तेदारी क्या रह जा। आँख से आँख नहीं मिल पाती कभी भी। खूब रिश्ते नाते देखे हमने टूटते हुए। मान लिया शादी होगी, दान दहेज आ गया, दो साल बाद ही उनमें आपस में तिपरकेबाजी हो, आने जाने में वो स्वाद नहीं रहता आदमी का, वो चलो आदमी आ रहा हमारा रिश्तेदार, तो आँख नहीं मिल पाती, आंखों में घूर पड़ा रहता है इसी तरह। तो हमने इसी बात को सोच के मगर भाई चलो समाज में अच्छा संदेश जा, सुधार हो समाज में, तो ये कदम हमने उठाया, ये अपनी मर्जी से ही उठाया।
हाँ, आपका परिवार तो बड़ा संपन्न परिवार है और ये यहाँ पर मैं पहुंचा हूँ, दिख भी रहा है। और जिस समाज से आप ताल्लुक़ रखते हैं, ठाकुर समाज, वो तो शान और शौकत के लिए जाना जाता है।
देखो दान दहेज में कोई शान शौकत नहीं होती, शान शौकत तो इंसानियत में हो कि हम एक दूसरे की राय में राय मिला के कोई भी कार्य करें तो वही अच्छा लगे। प्रेशर गेर का कोई भी काम हम करें तो वो अच्छा लगता। समाज में हमारे कुर्तियाँ बहुत हो रही। एक आप ये देखो मृत्यु भोज बहुत ही गलत है। मृत्यु भोज का कहीं भी कोई चित्त नहीं, हम कोई कार्ड छपवा रहे उस पर ब्रह्म भोज लिख रहे और खा रहे हम सब वहाँ पे। तो ये भी जो है मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि इस बात को थोड़ा लाइट में लेके और इन लोगों को थोड़ा जागरूक करें। जैसा आपका समाज है, आप गुज्जर समाज से ताल्लुक़ रखें। मैं गया सहारनपुर में बहुत जगह, तो वहाँ पर मृत्यु भोज बिल्कुल बंद है सभी गुजरों में और सब आवे निस्वार्थ बिल्कुल शोक सभा में बैठे हैं। तो मेरा यही संदेश है कि हमारा समाज भी इस ओर सुधरे।
प्रधान जी, मैं जानना चाहता हूँ कि जब आपके बेटे का रिश्ता हुआ और जो आपके रिश्तेदार बने हैं, तो आपने उसी समय मना नहीं किया था कि भाई हम कोई दान दहेज नहीं लेंगे?
मैंने तो उसी समय की मना कर दिया था। अब जो हमारे बिचौलिए थे हमारे मामा के लड़के, तो उन्होंने मुझे कहा कि भाई आपका बेटा वकील है, आप प्रधान हो, तो क्या मांगता है? मगर मेरी माँ लड़की की मांग है, आप हमें लड़की दिखा दो, लड़की हमें पसंद आएगी तो वही हमारा दहेज है। जिस परिवार ने हमें, जिस बा, बाप ने हमें लड़की दे दी, तो उसने लक्ष्मी तो हमें पहले ही दे दी अपने घर की, तो इससे बड़ी और क्या बात है।
तो आपके मना करने के बाद भी जो आपके रिश्तेदार बने हैं वो आपको दहेज देना चाहते थे।
जी, हमारे मना करने के बावजूद हमें नहीं बताया उन्होंने। देखो हमने, उन्होंने बोला जी बेड वगैरह, वही मैंने घुमा दिया, मगर भाई देख लो अगर कहीं जगह तो हमें मिले बेड डालने की तो भेज दियो, अगर थारे मन में है। बोले जी जगह तो है नहीं। मगर फिर क्या फ़ायदा होगा, तो वो चीज़ हमारे यहाँ यूजलेस पड़ी रहेगी, तो आपके पैसे वीरान करो। तो चलो अगर जी कैश वगैरह, मगर नहीं कुछ नहीं है। आप जो है हमें बर्तन भी नहीं दोगे, बर्तन भी हमारे पास डबल डबल है, तो उसे भी आप कट रखें बिल्कुल, कोई खर्चा ना करो। हम ये नहीं चाहते भाई रिश्तेदार हमारा उजड़े या प्रेशर में आके कहीं से कर्जा उठावे, तो उन सब चीज़ों को हमने मना किया।
तो फेरों पर आपने वो रकम वापस कर दी?
फेरे पे तो नहीं, वो तो हमारे यहाँ गोरा चलता है, जब बारात जाती है नाश्ते के बाद एक गोरा रस्म होती है, तो उसमें आते हैं दान दहेज जो भी आवे, तो वहीं लौटा दिया था उन्होंने।
तो थोड़ा सा आप बताएंगे तो मतलब कितना आपने कैश वापस किया?
कैश ग्यारह लाख कैश था वो, और पूरे परिवार की रिश्तेदारों की अंगूठियाँ थी, लड़के की अंगूठी चैन वगैरह थी, तो सब वापस कर दिया हमने।
तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आप थोड़ा सा मतलब उदास हो गए हों और आपने उम्मीद दान दहेज की ज़्यादा कर रखी हो और आपकी हैसियत के हिसाब से जो आपके रिश्तेदार हैं वो आपको दान दहेज ना दे रहे हों।
देखो, पहली बात तो हम इतने बड़े लोग नहीं हैं, मध्यम परिवार से हैं। और दहेज की तो बात है, दहेज तो थोड़ा भी ऐसा ही है, ज़्यादा भी है, दहेज तो दहेज है। जब हमारी महत्वाकांक्षा पहले नहीं थी तो फिर उसे ही देखने में मैं भाई कम है बत्ती है। हमने तो एक बात और करी, समाज को मैं एक संदेश देना चाहता हूँ कि मिलाई या तो बंद हो और नहीं तो सबकी एक सी मिलाई होनी चाहिए। अगर मान लिया हमारी बारात में मेरे मित्र गए हुए थे सब लोग, क्षेत्र के, गांव के रिश्तेदार, एक रिश्तेदार को हम अंगूठी दिलवा रहे, जोड़ा दिलवा रहे, एक रिश्तेदार हमारा बैठा देख रहा हम सौ रुपये दिलवा रहे या पचास रुपये, वो हीन भावना होती है। वो दूसरा अपने को हीन भावना महसूस करेगा, करता है, होता है, नीचा महसूस करे। तो मिलाई भी जो है एक सी होनी चाहिए। हमने मिलाई भी अपने पिताजी बैठे हैं, हमारे लड़के के दादाजी, इनकी भी सोच सही करवाई, लड़के की भी, अपनी भी और सारे बराती।
तो आपने बिल्कुल मतलब कैश वापस किया या बस कुछ भी, बिल्कुल कुछ भी नहीं लिया?
हमने कुछ नहीं लिया, हमने एक चम्मच तक नहीं लेकर आए, उनका कोई कपड़ा नहीं लाए हम, कुछ नहीं लाए हम, कोई बिस्तर बर्तन कुछ नहीं है। लड़की का जो उन्होंने कपड़ा दे रखा वो आया हुआ है, लड़के का जोड़ा है। एक पंच मिलाई है जो हमारे गांव के नज़दीक गांव है, प्रताप प्रधान जी हैं, हमारे घनिष्ठ मित्र हैं, वे भी हमारे साथ थे, उन्हें पंच मिलवाई दी।
कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दहेज को मना कर देते हैं और ये बोल देते हैं कि भाई हमें तो कुछ नहीं चाहिए, लेकिन आपकी लड़की है, इसे आप जो देना चाहते हो दे लीजिए, मतलब इसके नाम जो है आप पैसा कर दीजिए, प्लॉट कर दीजिए या और कुछ कर दीजिए। तो मतलब ऐसा कुछ हुआ या नहीं?
देखो, ये तो जानकारी आप वहीं जाकर कर लियो, गांव से कर लो, उनके घर वालों से लड़के कर लो, वही बता देंगे आप। हमें तो बताने की जरूरत है ही नहीं इसमें कुछ भी। हमने कुछ नहीं, बच्चा है हमारा, इससे पूछ लियो आप। जो विचार मेरे हैं, मेरे से भी अच्छे विचार हैं इसके।
लड़की क्या कर रही है?
एल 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 बी फाइनल है उसका इस बार।
तो आपके कितने बच्चे हैं प्रधान जी?
दो लड़के हैं।
ये बड़े लड़के हैं जिनकी शादी हुई।
हाँ, ये बड़ा लड़का है।
तो बारात लेकर गए थे?
बारात गई थी, बारात गई थी।
कुछ लोग ये बोलते हैं कि भाई जब दान दहेज नहीं लेना है तो फिर बारात का क्या काम है?
ऐसा था, देखो ये भी एक सामाजिकता ये देखी हमने। मेरा तो मन था कि पांच आदमी लेके जाऊं, लेकिन आजकल क्या है कि मान लिया किसी की गांव वालों की बारात तो हम जा रहे, क्षेत्र की जा रहे, तो वे लोग हमें कहते भाई हम तो तुझे बारात में ले गए, तुम तो हमें बारात में लेके नहीं गए।
अच्छा।
तो इसलिए मैंने बारात फाइनल इसलिए की, नहीं तो मेरा मन था कि पांच आदमी लेके जाऊं। छोटे बेटे का रिश्ता तय हो रहा, डेढ़ साल पहले हो गया था, और उसमें मैं पांच ही आदमी लेके जाऊं, ये मेरा मन है।
तो परिवार मतलब खुश है, जो आपकी धर्म पत्नी है वो खुश हैं?
ये सब खुश हैं, ये सारा परिवार बैठा है, परिवार है मेरा, इधर मेरे अंकल है, सूबेदार, मेजर सूबेदार से रिटायरमेंट है, मेरे पिताजी हैं, ये मेरे मित्र हैं और ये सारा परिवार है। कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं, सब खुश हैं।
मतलब आप गांव के प्रधान हैं कि आप समाज में भी घूमते होंगे, तो क्या मतलब कुछ घटनाएं आपके सामने ऐसी घटी जो दहेज को लेकर हुई हों और उससे मतलब आपका मन परिवर्तित हो गया हो कि भाई दहेज लेना बहुत बड़ा गुनाह है?
देखो, बहुत रिश्तों में गए हम, बिचौलिए भी बने, ठीक, और शादी के बाद भी लेन देन तो बहुत पंचायतों में गए, तो बड़ा ही मतलब दुख हुआ सुन के समाज में अपने। तो जब ही से हमने निर्णय, तो हमारा शुरू से ही मन था कि भाई लालच आदमी के अंदर होना नहीं चाहिए, वो किसी भी चीज़ का लालच हो वो होना ही नहीं चाहिए, स्वार्थ नहीं होना चाहिए, इंसानियत होनी चाहिए आदमी के अंदर। जो ईश्वर हमें दे रहा, हमें किसी चीज़ की कोई दिक्कत ही नहीं है बिल्कुल भी। जो काम हम चाहो हम सब पूरा कर रहे हैं, तो फिर हमें किस चीज़ की क्या जरूरत है किसी पैसे वैसे की। हमें रिश्तेदार अच्छे मिल गए, कोई दिक्कत नहीं है हमें। संस्कार लड़की को अच्छे मिल रहे, लड़के को ठीक है, तो इससे बड़ी और क्या पूंजी हो।
आप बताओ जी, जिस समय आप भी बारात में मौजूद थे या नहीं?
हाँ, मैं शादी में मौजूद था।
जिस समय प्रधान जी ने मना कर दिया कि हम दान दहेज कुछ नहीं लेंगे, तो उस समय मतलब आपको कैसा लगा था?
मुझे बहुत अच्छा लगा था, क्योंकि ये समाज में एक ऐसी कुप्रथा है जिसकी वजह से हम लोग काफ़ी पिछड़ भी गए। और अगर एक बिटिया किसी के घर में पैदा हो जाती है तो बाप को चिंता उसी दिन से सताने लगे कि मेरे घर में एक बिटिया पैदा होगी। तो ये एक सराहनीय कदम है जिसकी वजह से आने वाले समय में अगर सब लोग ये अपनावें, मेरी अपील भी है कि सारा समाज इस चीज़ को अपनावे, दहेज के बिल्कुल खिलाफ हो, इसको बंद करे ताकि बिटियाओं का सम्मान हो सके घर में, और उनके आने पे चिंता ना हो किसी को भी, कोई माँ बाप चिंतित ना हो कि मेरे घर में बिटिया पैदा होगी। मुझे खुशी है कि मेरे भाई ने ये कदम सबसे पहले उठाया, हालांकि इससे पहले भी कुछ लोगों ने उठाया है, लेकिन हमारे यहाँ समाज में सबसे पहला कदम इन्होंने उठाया, जिसकी हमें बहुत खुशी है।
मतलब जिस समय प्रधान जी ने मना कर दिया कि भाई हम ये पैसा नहीं लेंगे, दान दहेज नहीं लेंगे, तो मतलब कितना सम्मान आपका वहां पर हुआ?
बहुत सम्मान, वहाँ के लोगों ने तालियां बजा के स्वागत किया इस कदम का और बहुत सम्मानित महसूस किया हम लोगों ने और बड़ा गर्व से सीना चौड़ा हो गया। हमारे मित्र ने एक ऐसा कदम उठाया तो बड़ी प्रसन्नता हुई मन को।
आप भी इस प्रकार का कदम उठाएंगे या नहीं?
बिल्कुल, सौ प्रतिशत।
ताऊ जी कुछ गुंठी गंठी आपकी भी आई है नहीं?
अरे गुंठे की हमें जरूरत नहीं।
अच्छा।
हाँ हम तो बिल्कुल सादा आदमी है सादा खाना सादा खाना खाना।
अच्छा।
और जी हमें काहे चीज़ की जरूरत नहीं हमें तो लड़की चाहिए बस।
अच्छा। अच्छा।
बस।
आपके बेटे ने तो बहुत बड़ा कदम उठाया, तो मतलब इनके फैसले पर मतलब गर्व महसूस हो रहा है आपको या नहीं?
बिल्कुल करो महसूस है जी। बिल्कुल बहुत बढ़िया बहुत सही काम हुआ। बहुत बढ़िया रिश्ता हुआ जी। हम तो ऐसे ही चाहते
दुखी मन तो नहीं कह रहे?
ना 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 जी ना दुखी मन नहीं दुखी ना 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 दुखी मन।
आप बताओ जी, गांव में ये शुरुआत हुई है तो मतलब ये किस तरीके की शुरुआत है, क्या मतलब आगे भविष्य में इस प्रकार की और मतलब ये शुरुआत देखने को मिलेंगी?
ये एक्चुअली मैसेज बोल रहे जो समाज के लिए, ये मैसेज नॉट ओनली अवर समाज, ये पूरे समाजों के लिए मैसेज है कि जो बच्ची पैदा होगी घर में तो एकदम घर शांत, एकदम मातम जैसा छा जाता है, पता नहीं भाई क्या लूट गया, क्या पिट गए। तो वो किस डर से होता है? वो इसी डर से होता है कि आने वाले समय में कैसा रिश्तेदार मिले, हम उसकी पूर्ति कर पाए ना कर पाए, हमारी बेटी सुखी रहेगी या दुखी रहेगी। ये सबसे बड़ा मैसेज उस चीज के लिए है कि कल जिस घर में बेटी पैदा हो वो घर उमंगों से भर जाए, कि उस पे उसके ऊपर कोई लोड ना पड़े, कोई उसको दिक्कत ना दिखाई दे आगे, हाँ भाई मेरे ऊपर बोझ आ गया और ये हो गया। ये उस चीज के लिए बहुत बड़ा मैसेज है आने वाली बच्चियों की कदर के लिए, जो आगे बच्ची पैदा होने वाली है उनकी कदर के लिए। हाँ भाई उनको देख के खुशी हो आदमी को, हाँ भाई बच्ची पैदा होगी, कोई बात नहीं भाई।
चलिए, तो आप देख सकते हैं बहुत बड़ी सोच यहाँ पर प्रमोद प्रधान जी की और इनके पूरे परिवार की है। इन्होंने बिल्कुल दान दहेज लेने से बिल्कुल इनकार कर दिया है और एक रुपया भी इन्होंने दान दहेज का नहीं लिया है। तो यही वो बच्चा है जिसकी शादी हुई है, आपकी शादी हुई है, तो कैसा महसूस कर रहे हैं कि भाई कोई दान दहेज आपकी शादी में नहीं आया?
नहीं, मेरी खुद की भी इच्छा थी। हाँ जी।
आपके जो साथी मिलेंगे वो तो आपसे पूछेंगे कि भाई बताओ तुम्हारी शादी में क्या दान दहेज आया।
मैं हरियाणा के छह जिलों में 325 गांव के अंदर अपनी खुद की टीम चलाता हूँ और पहली प्राथमिकता मेरी ये है कि दहेज मुक्त और नशा मुक्त समाज हो हमारा। जी।
आप भी इसी मुहिम से जुड़े हुए हैं?
डेढ़ सौ शादी मैंने लगभग दहेज मुक्त करवाई अभी तक, जो मेरे साथ के साथी हैं।
आपने पहले ही कह दिया था कि शादी में दान दहेज नहीं लेंगे।
बिल्कुल, मेरे और मेरे पिताजी की पहले से राय थी।
आप भी भाई हैं इनके?
हाँ जी।
तो आपका क्या इरादा है?
सेम है जी, सेम इरादा, सबकी सोच सेम है जी।
अच्छा। अच्छा, आपका मन नहीं करता कि बड़ी बड़ी मतलब गाड़ियां हैं?
नहीं नहीं, कभी नहीं जी।
अच्छा,
जो परिवार की सोच है वही हमारी सोच
मतलब परिवार ने पहले ही बोल दिया कि भाई बिना दान दहेज के शादी होगी।
है। नहीं बोल जी, खुद की भी इच्छा है यही।
मतलब इससे मतलब ये मन में बात मतलब आपके कैसे आई और क्या इसका लाभ है, क्या आपको नजर आता है?
से ये तो ये परिवार से होता है, हमारे पिताजी हैं, इनके अंदर कोई लालच नहीं है, तो देखा देखी होती है, हमारे अंदर भी ऐसा कुछ नहीं है। परिवार से होता है ना जो भी होता है।
बताओ जी, परिवार में ये जो शादी हुई है मतलब इसका मैसेज दूर दूर तक जाएगा या नहीं?
ऐसा है जी, जो हमारे बड़े भैया हैं, ये हमारे बहुत दिन पहले जब हमने इसका भतीजे का रिश्ता किया, हमने तभी बोल दिया था कि हमें दहेज नहीं चाहिए। इससे बहुत से घर उजड़ गए। एक घर में तो ये जो पैसा आता है थोड़े दिन के लिए चांदना करता है, दूसरे का बहुत दिन के लिए कोई जमीन बेचता है, कोई घर बेचता है, तो ये बहुत कुरीति है समाज में, इससे बचे रहें तो अच्छा है। और हम भी चाहेंगे भाई किसी का ऐसा घर ना उजड़े। अगर किसी की लड़की लाएगी वो लक्ष्मी देता है, उसकी जब वो अपनी लक्ष्मी के घर में पैर आते हैं तो भगवान वो अपने आप ही देता है उसका। लालच करेंगे तो घर उजड़ेगा।
बहुत बड़ी बात है और बहुत अच्छी सोच आपकी है। तो प्रधान जी आप क्या कहना चाह रहे थे?
मैं ये कहना चाह रहा था, मैं एक बात भूल गया कि आप 60 किलोमीटर से आए हो हमारे लिए, हमारी हमदर्दी में, तो आपका, आपके चैनल का मेरे से, मेरे द्वारा और परिवार के द्वारा बहुत बहुत स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद।
आपके प्रति हमदर्दी भी है और समाज के प्रति भी हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि हम भी समाज में देखते हैं प्रधान जी के किस तरीके से दहेज की वजह से मतलब लड़कियों को प्रताड़ित किया जाता है और बहुत से घर बर्बाद हो जाते हैं। तो जब आप जैसे लोग निकलकर सामने आएंगे और इसका प्रचार प्रसार होगा तो मैं ये मानता हूँ कि समाज में ज़रूर कुछ ना कुछ सुधार होगा। तो यहाँ पर प्रधान जी ने बहुत बड़ा कदम उठ- उठाया है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्रधान जी के इस कदम पर अपनी राय भी ज़रूर व्यक्त करिए। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।